चोवकट में अच्छी तरह से 3-4 इंच होल होनी चाहिए और देड़ पुट या एक फिट के अंदर एक खोल होने चाहिए देखिए आप इस तरीके की होल करेंगे और होल को क्रॉस करके करेंगे अच्छी तरह से ओयल वाली दवाई उसके अंदर जा सके ठीक है उसके बाद आप सारी होल खतम होने के बाद उपर के हिस्सा में जो मोल्डिंग है आप नर्माल डीला करेंगे जरासा डीला करेंगे ठीक है इस तरीके की उपर में एक छेद करना या एक होल करना कोई जरूरत के नहीं है आप एक छेद कर रहे हैं तो ये तीन पूट के अंदर जो जो कट है शाड़े तीन पूट में ये दवाई उसके अंदर नहीं जा पाएगी हमारी ये प्रोसस है कि इसमें टेपिंग होती है टेपिंग होने की बज़ा यह है कि उपर की तरब से हम जब दवाई की इंजेक्ट करेंगे दवाई जब डालेंगे तो यह बहके निकलेगा नहीं टेप के अंदर सारे क्याप्चर हो जाएगा जिसकी जरिये से वेनिफिट यह मिलेगा कि जो ओल वा लोड़ी दवाई भीग जाएगी ठीक है उसके बाद हम देखेंगे केमिकल्स क्या यूज़ करेंगे देखें हमने एक फ्लाट ट्रिटमेंट के लिए पांस लीटर मठी तेल शरी दो फ्लाट था पांस लीटर मठी तेल और यह फाइब लीटर का एग्रो साइंस के अंदर अब फुट होने वाला क्लोरो फारिफास इसका अबरान का नाम है ड्रस बन उसके बाद एक बिग फ्लिक्स एक डवा निथल निथल स्मेल ज्यादा होता है हमने निथल इसलिए लिया कि जैकि जो कक्रोज है वो सिवर लाइन की जरिये से होते हैं और नाली में डालो तो सार खतम हो जाएंगे और आप यह देखिए जैसे कि यह लिकूड ट्रीटिमेंट वाला प्रोसेस है जिसमें से सो एमेल और प्लोरो फारिफास और उसके बाद तीन लीटर की वाटर मिक्स होती है आप इस तरीके की वाटर ट्रीटमेंट यानि लिकूड ट्राट में कराएंगे या हाउस में कराएंगे तो कुछ सालों के बाद ऐसा नहीं कि अगले दिने आपको देखने को मिलेगा बट एक दो बार ट्रीटमेंट होने के बाद फिर दो चार साल के अंदर अंदर इस तरीके की आपको लुक्सान सेहना पड़ेगा और पूरी अलमारी चौकट इस सारे जाएंगे देखिए एक फ्लाट था जिसने थ्री मंत के लिए पेस्ट कंड्रोल करा के कहीं हरें गये थे बट इन्होंने जब वापस आया इस तरीके कि उनकी पूरी लुक्सान हो गया था फिर इन्होंने हमें पूछने लगे कि यह क्यों हुआ किस बज़े से यह सब वाट होता है इनको खतम कर देता है और दिरे दिरे जल्दी से जल्दी इसमें दीमक सुरू हो जाते हैं वाटर ट्रीट्मेंट होता है आप वाटर ट्रीट्मेंट अक्चली मच्छर मक्खी और आपकी घर में चीन्टी और कक्रोज इंज से चीची को यह होता है जो वाटर को मिक् पेस्ट कंट्रोल कराते हैं तो आपका जो फ्यामिली पेस्ट कंट्रोलर होता है जिससे आप कई सालों से करते आ रहे हैं और कई सालों से उनसे जानते हैं उनको बोलके आप आप आयल ट्रिटमेंट करा सकते हैं और आयल ट्रिटमेंट कराएंगे तो 100% आपका ये सारे फनीच करना नहीं पड़ेगा कि टीटमेंट अंटी टर्माइट की केमिकल्स और सारे केटनासक की उपर आपको कुछ नोलेज चाहिए तो आप हमारे डिसकेशन में नंबर है उसी नंबर से वाटसब करके आप पूर सकते हैं और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए लाइक कर लिए बेल आइकन जरूर दबाईए हम इस तरीके की वीडियो आपके लिए बनाते रहते हैं जय जगनात जय हिन जय भारत